Good morning everyone. तो let's continue our discussion on Partition of Bengal. लेकिन उसको डिस्कस करने से पहले एक चीज़ मैं तुम लोगों को ये बोलना चाहता हूँ कि ये चैप्टर जो है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और हम लोग बहुत ऑनलाइन क्लासेस पे ये सभी चैप्टर्स विदाउट यूजिंग बोर्ड, ठीक है, बोर्ड पे जैसे हम लोग, मैं तुम्हें दिखा सकता था कि कैसे पार्टीशन हुआ है, तो without using board it is, it will be very difficult, uh, for me also, uh, to make you understand. तो एक चीज़ हम लोग करेंगे क्या, जब हम लोग का क्लास स्टार्ट होगा, क्योंकि तुम लोग क्लास टेन पे हो तो तुम लोग का तो क्लास स्टार्ट होगा ही होगा, ठीक है। तो जब तुम लोग का क्लास स्टार्ट होगा तब हम लोग इस चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको फिर से एक बार रिवाइज करेंगे वन वीक तक, ठीक है। एक हफ्ता हम लोग क्या करेंगे, जो जी, जो भी चीज़ इस चैप्टर से हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है उन चीज़ों को हम लोग क्या करेंगे, फिर से और एक बार रिवाइज करेंगे, बोर्ड पे अच्छे से देखेंगे, उसके बाद कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो लास्ट ईयर, लास्ट क्लास में हमने देखा था कि Partition of Bengal पे एक बंगाल एक बड़ा सा प्रोविंस था, ठीक है। बंगाल जो है वो एक बड़ा सा प्रोविंस था जिसको क्या किया गया था, जिसके साथ और एक छोटा सा प्रोविंस बनाया गया था और इससे नियर अबाउट फिफ्टीन डिस्ट्रिक्ट्स को निकाल के इस यहाँ पे डाल दिया गया था। तो इसका नाम दिया गया था ईस्ट बंगाल एंड आसाम और इसका नाम था बंगाल प्रोविंस, ठीक है। तो अभी देखते हैं क्या है। Though Lord Curzon proposed to make a, make the territory of Bengal smaller and the territory of Assam bigger for the smooth administration, the hidden agenda behind it also came on the surface. Lord Curzon ने क्या किया था, बंगाल का जो प्रोविंस है इसको डिवाइड इसलिए किया था क्योंकि, अ, लॉर्ड कर्जन चाहता था कि अगर बंगाल का मैं डिवाइड कर देता हूँ तो इस बंगाल जो है, बंगाल प्रोविंस जो है या फिर बंगाल का जो स्टेट है वो थोड़ा छोटा हो जाएगा और आसाम का स्टेट जो है वो थोड़ा बड़ा हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, बंगाल के स्टेट को मुझे देखभाल करना जो है वो ज़्यादा इजी हो जाएगा। लेकिन इसके पीछे भी लॉर्ड कर्जन का एक हिडन चीज़ छुपा हुआ था, एक, अम, एक साजिश जो है वो छुपा हुआ था। कौन सा साजिश वो देखो। Because the unity of Hindus and Muslims, farmers and laborers were, was a threat for the British, they planned to break the unity by division. देखो यहाँ पे क्या किया गया है, बंगाल का जो पार्टीशन किया गया है ईस्ट बंगाल, ठीक है, West Bengal and East Bengal. देखो यहाँ पे वेस्ट बंगाल में जो है ज़्यादातर लोग रहते थे वो थे हिंदूज और यहाँ पे जो लोग रहते थे वो थे मुस्लिम्स, और हिंदूज और मुस्लिम्स में बहुत ज़्यादा अच्छा यूनिटी था। और ये यूनिटी ब्रिटिश के लिए ख़राब था क्योंकि अगर ये हिंदूज और मुस्लिम्स दो सबसे मेजर कम्युनिटी के ग्रुप अगर एक हो जाते हैं Then British का खैर नहीं, ब्रिटिश को हम लोग हटा के छोड़ेंगे, ऐसा बात आ जाएगा। तो इसी वजह से लॉर्ड कर्जन ने डिसाइड कर दिया है कि चलो पार्टीशन करके ईस्ट बंगाल को ही अलग कर देते हैं पूरा, ईस्ट बंगाल को आसाम के साथ मार्च कर देंगे और वेस्ट को अलग से रख देंगे, ठीक है। हिंदू का जो साइड है इसको हम लोग पूरा अलग से रख देंगे और इसको हम लोग पूरा अलग कर देंगे। तो इससे क्या होगा, हिंदू और मुस्लिम के बीच जो यूनिटी है, स्ट्रेंथ है, वो चीज़ टूट जाएगा। और यूनिटी अगर टूट जाता है then क्या है, then British बच गया। तो देखो क्या है उसके बाद। तो ब्रिटिश के लिए Hindu Muslims farmers and labourers, Hindu और मुस्लिम के जो फार्मर्स है, किसान है या फिर लेबरर्स है, मतलब वर्कर्स है, वो ब्रिटिश के लिए क्या था, एक थ्रेट था। थ्रेट मतलब क्या है, ब्रिटिश के लिए एक चेतावनी था, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि ये, ये हिंदू और मुस्लिम अगर एक हो जाते हैं तो वो लोग क्या करेंगे, ब्रिटिश को हटा सकते हैं कभी भी, ठीक है। They plan to break the unity by division. इसी वजह से उसका नाम क्या है, लॉर्ड कर्जन ने ये डिसाइड किया है या फिर ब्रिटिश ने ये डिसाइड किया है कि ये जो यूनिटी है हिंदू और मुस्लिम्स के बीच, इसको हम लोग तोड़ेंगे डिवीजन करके। तो Herbert Risley's letter to Lord Curzon mentioned, Herbert Risley ने लॉर्ड कर्जन को एक लेटर लिखा है, उस लेटर पे क्या मेंशन किया है देखो, the United Bengal is a big force. United Bengal, Bengal को बोला गया है, क्या बोला गया है, यूनाइटेड बंगाल, क्योंकि यहाँ पे हिंदू और मुस्लिम्स के बीच यूनिटी था। Is a big force, ये नंबर में बहुत ज़्यादा था, हिंदू मुस्लिम की जो यूनिटी है वो नंबर में बहुत ज़्यादा था। The partition will destroy this big unity, और पार्टीशन जो है वो इस यूनिटी को क्या कर सकता है, तोड़ सकता है। ये किसने बोला है, हर्बर्ट रिस्ले ने किसको लेटर लिखा था, लॉर्ड कर्जन को लेटर लिखा था कि बंगाल में देखो भाई लॉर्ड कर्जन, बंगाल में यूनिटी बहुत ज़्यादा है, बंगाल में हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच यूनिटी बहुत ज़्यादा है, अगर तुम ये यूनिटी को नहीं छोड़ मतलब तोड़ते हो then ख़त्म, हम लोग ख़त्म हो जाएँगे। इसी वजह से पार्टीशन करो, पार्टीशन करके ये यूनिटी जो है इसको तोड़ दो। So the hidden purpose behind the partition of Bengal was the uh, decimate the Hindus and Muslims unity, to decimate the Hindus and Muslims unity. तो the purpose कि किस वजह से बंगाल को पार्टीशन किया गया है, इसके का, इसके पीछे का जो कारण है वो कारण यही है कि हिंदू और मुस्लिम के जो यूनिटी है बंगाल में उसको ख़त्म करना है, और उसको ख़त्म करने से ही हम लोग बच सकते हैं, और इसी वजह से पार्टीशन किया जाएगा। To meet these vested interest, communal feelings were needed to be spread. और इसी वजह से इस, इसको मतलब पार्टीशन को तोड़ने के लिए कम्युनल फीलिंग्स जो है उसको स्प्रेड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। Since Bengal was considered to be the centre of Indian nationalism, through the partition of Bengal it was plan to divide the province and to make Hindu Bengalis and intellectuals a minority in both the states. तो बोला गया है कि अगर हम लोग हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच ही अगर झगड़ा लगा देते हैं, ठीक है, अल्टीमेटली जो हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच जो झगड़ा है वो किसकी वजह से है? माइनॉरिटी और मेजोरिटी के लिए। कि मुस्लिम्स हमेशा बोलता है कि हिंदू संख्या में ज़्यादा है और हिंदू बोलता है कि मुस्लिम्स जो है वो हमारे देश में है ही क्यों, ठीक है। तो इसकी वजह से दोनों के बीच जो है वो मेन जो झगड़ा है वो है। तो ब्रिटिश ने क्या किया है, ब्रिटिश ने चाल खेला है कि बोला है कि मैं ये कम्युनल फीलिंग जो है, ये जो चीज़ है, इसको मैं, ये, ये मुझे चाहिए, ये मुझे चाहिए, ये मुझे, मुझे स्प्रेड करना पड़ेगा और इससे ही क्या होगा, जो डिवीजन है वो होगा। यहाँ पे बोला गया है कि since Bengali Bengal was considered to be a centre of Indian nationalism. Indian nationalism का मतलब क्या है? जो नेशनलिज्म का जो फीलिंग है वो जगह था बंगाल से ही, बंगाल से ही स्टार्ट हुआ था नेशनलिज्म, मतलब देश के लिए आज़ादी का लड़ाई जो है वो बंगाल से ही स्टार्ट हुआ था। And through the partition of Bengal, इस पार्टीशन के माध्यम से, ठीक है, it was planned, ये प्लान किया गया था कि टू डिवाइड द प्रोविंस, ये प्रोविंस जो है मतलब बंगाल प्रोविंस जो है इसको डिवाइड करना है and to make the Hindus Bengalis, और, और क्या करना है, हिंदू के जो बंगाली लोग हैं, हिंदू तो एक रिलीजन है, बंगाली तो लैंग्वेज है, तो हिंदू में जो बंगाली लैंग्वेज के जो लोग हैं या फिर इंटेलेक्चुअल्स है, मतलब जो पढ़े लिखे लोग हैं, उनको हम लोग क्या करेंगे दोनों स्टेट्स में, मतलब बंगाल में भी और, और एक नया जो स्टेट बनाया गया था Assam and Beng-, East Bengal and Assam, वहाँ पे भी हिंदूज को हम लोग बना देंगे माइनॉरिटी, ठीक है। The real motive of Lord Curzon was to strengthen the British Empire in India by weakening the politically conscious Hindu Bengalis and thus to resist the growth of Indian nationalism. अभी ये सिर्फ ये हिंदू के साथ ही क्यों किया गया है? Why not Muslims? Because Hindus में इंटेलेक्चुअल्स जो है, इंटेलेक्चुअल्स ज़्यादा थे। इंटेलेक्चुअल्स मतलब क्या है? जो लोगों ने पढ़ाई लिखाई किया है। तो अगर तुमने पढ़ाई लिखाई किया है तो तुम ब्रिटिश का चाल भी तुम समझ सकते हो, ठीक है। और जो तब के टाइम पे जो मुस्लिम्स हैं वो इतना पढ़ा लिखा नहीं था, उनके, उनमें वो चीज़ नहीं था कि उसका नाम क्या है, कि हम लोग ब्रिटिश को रोक पाएंगे या नहीं। वो लोग को तुम कुछ भी बोलोगे वो लोग मान लेते हैं, ऐसे ही है। उन लोगों को अगर तुम लोग जाके बोलते हो कि हिंदूज ख़राब है तो वो लोग मान लेंगे कि हिंदूज ख़राब है, ऐसा था सिचुएशन, क्योंकि वो लोग ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे। लेकिन इंटेलेक्चुअल्स कौन थे? इंटेलेक्चुअल्स थे हिंदू के जो बंगाली लोग थे, वो लोग इंटेलेक्चुअल्स थे। तो इसी वजह से लॉर्ड कर्जन ने ये डिसाइड किया है कि अगर मुझे ब्रिटिश को इंडिया पे बचा के रखना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पॉलिटिकली जो कॉन्शियस मतलब सचेतन जो लोग हैं, मतलब जो लोग कॉन्शियस है, कौन कॉन्शियस है, हिंदू के जो बंगालीज लोग हैं, इनको हमें हटाना पड़ेगा, इनको माइनॉरिटी साबित करना पड़ेगा। और इससे क्या कर सकते हैं हम लोग, रोक सकते हैं the growth of India nationalism. India के लिए जो प्यार है, जो भावना इंडिया के लिए बढ़ रहा था, उसको रोकने के लिए हमें पहले हिंदूज को ही रोकना पड़ेगा।
Through this plan, he tried to increase the loyalty of the Muslims who were politically less conscious and thus planned, planned to sow the seeds of communism in Indian society. देखो कितना खराब चीज़ किया है ब्रिटिश ने। ब्रिटिश ने क्या किया है, ब्रिटिश ने जाके मुस्लिम्स को पकड़ा है, मुस्लिम्स को बोला है कि तुम्हारे जो हिंदू भाई जो है, हाँ, मुस्लिम्स को जाके, सॉरी, मुस्लिम्स को जाके हिंदू, हिंदूज के नाम पे भड़काया, मुस्लिम्स को जाके, अ, हिंदूज के नाम पे उल्टा सीधा बात बोला है। लेकिन मुस्लिम्स जो है वो लेस कॉन्शियस थे, उनको ज़्यादा कुछ मालूम नहीं था, ठीक है, वो संख्या में थे ज़्यादा लेकिन उनको ज़्यादा कुछ मालूम नहीं था, और इसी वजह से मुस्लिम्स ने क्या किया था, ब्रिटिश का बात मान भी लिया था, ठीक है। और इसी वजह से ये जो कम्युनिज्म है, कम्युनिज्म मतलब क्या है, दो, अम, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को तुम अगर सपोर्ट करते हो, जैसे मैं अगर हमेशा बोलूँ कि हिंदू हिंदू ही सब कुछ है, हिंदुत्व ही सब कुछ है, मैं मुस्लिम्स को नहीं देख सकता, तो इसको हम लोग बोल सकते हैं कम्युनिज्म, ठीक है। तुम अपने कम्युनिटी के लोग को ही ज़्यादा प्रमोट कर रहे हो, तो इसको बोला जाता है कम्युनिज्म। अपने संप्रदाय के लोगों को अगर तुम ज़्यादा प्रमोट करते हो, ज़्यादा प्रभाव, ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हो, तो इसको बोला जाता है communism and you are a communist. तो मुस्लिम ने वही, या मुस्लिम ने नहीं, ब्रिटिश ने वही चीज़ किया है, मुस्लिम्स को जाके भड़काया हिंदूज के नाम पे, और भड़का के उनको क्या किया है, कम्युनिज्म का जो फीलिंग है वो चीज़ लाया मुस्लिम के अंदर। At the same time he took it as a weapon to dominate and the growing anti-British extremists. मतलब क्या है, और उसी, इसी के साथ ब्रिटिश ने ट्राई किया था कि ये मेरे पास एक वेपन है, एक अस्त्र है, जिसके माध्यम से मैं क्या कर सकता हूँ, हिंदूज और मुस्लिम्स को अलग कर सकता हूँ। On 2nd February 1905, Lord Curzon sent the proposal of partition of Bengal to Secretary of State for India in London for necessary approval. 2nd February nineteen, 1905 पे लॉर्ड कर्जन ने क्या किया था, अपना Partition of Bengal का जो पूरा प्रपोजल है वो बना के सेंड कर दिया था। किसको, सेक्रेटरी ऑफ इंडिया जो लंदन पे थे उनको दे दिया है कि बोला कि भाई आपको मैंने दे दिया है, आप इसको अप्रूव करो, अभी इस पे अपना सहमति जो है वो दो। On ninth June Secretary of State of India, uh, John Broad-, Brodrick, John Brodrick approve the proposal. और नाइन्थ जून पे क्या किया था, जॉन ब्रोड्रिक जो है उन्होंने, जो सेक्रेटरी थे इंडिया के, उन्होंने इसको अप्रूव किया है और बोला है कि चलो अभी पार्टीशन होना है, ठीक है। On July nineteen July nineteen zero, nineteen July nineteen zero five British government of India published this proposal. British government जो है इंडिया का, उसने क्या किया था, इस प्रपोजल को पब्लिश किया है, मतलब टेलीग्राफ में या फिर पेपर्स में सभी जगह पे इसको पब्लिश किया है कि Partition of Bengal होने वाला है। On 1st September 1905, it was declared officially that partition of Bengal would be implemented and on 16th October, और 1st September जो है 1905, उस टाइम पे ऑफिशियली गवर्नमेंट की तरफ से ये बोला गया है कि हम लोग Partition of Bengal करेंगे। कब करेंगे? सिक्सटीन अक्टूबर को करेंगे। The four points programme on Partition of Bengal declared by Lord Curzon on first September was as follows. तो लॉर्ड कर्जन ने क्या किया था, फर्स्ट सितंबर पे चार पॉइंट का एक प्रोग्राम दिया था कि इस प्रोग्राम के माध्यम से हम लोग बंगाल का पार्टीशन करेंगे। क्या क्या प्रोग्राम था? फर्स्ट पेज, फर्स्ट पॉइंट जो है वो है कि the name of the new province will be East Bengal and Assam. ये हमें पता ही है भाई, तू क्या बार बार बोल रहा है कि एक नया का एक प्रोविंस बनेगा जिसका नाम होगा, बंगाल से हटके एक नया प्रोविंस बनेगा जिसका नाम होगा East Bengal and Assam by annexing Rajshahi, Dhaka and Chattogram to Assam. इस पे क्या करेंगे, जो बंगाल प्रोविंस है उसके साथ ही एक छोटा सा उस बंगाल प्रोविंस को डिवाइड करके एक छोटा सा प्रोविंस बनाया जाएगा जिसका नाम होगा ईस्ट बंगाल एंड आसाम। और इस पे क्या किया जाएगा, इस पे तीन जगह जो है, डिस्ट्रिक्ट जो है उसको डाला जाएगा। एक है राजशाही, एक है ढाका और एक है चट्टोग्राम, जो जिनको हम लोग नया जो आसाम बनाया है हमने उस पर हम लोग डाल देंगे। एनेक्स करना मतलब पार्ट कर देना, अलग कर देना। The capital of the new province will be Dhaka. अभी ये जो नया प्रोविंस है ईस्ट बंगाल एंड आसाम, ये नया स्टेट का जो कैपिटल है वो होगा Dhaka. The administration of the East Bengal and Assam will be handed by the LT governor. और इस बंग, इसको देखभाल करके रखेगा जो एल टी गवर्नर है, लेफ्टिनेंट गवर्नर। लेफ्टिनेंट गवर्नर मतलब जो गवर्नर के जगह पे काम कर रहा है वो देखभाल करके रखेगा। The capital of Assam will be transform from Shillong to Dhaka. Assam का जो कैपिटल है वो पहले कौन था? शिलोंग था, तो उससे ट्रांसफर करके अभी क्या किया जाएगा, ढाका को कैपिटल बनाया जाएगा। तो यहाँ तक देखो, कोई भी डाउट कुछ भी होने से तुम लोग मुझे बोलना। इस पेज पर, इस पेज तक ही आज हम लोग रखेंगे।